हल्द्वानी मामले में सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में स्टे लगा दिया है और स्टे लगाने के साथ ही सात फरवरी को अगली सुनवाई होगी। कोर्ट ने नोटिस जारी किए हैं उत्तराखंड सरकार और रेलवे को। इस मामले में याचिकाकर्ताओं की तरफ से पैरवी कर रहे हैं सीनियर एडवोकेट और पूर्व कानून मंत्री सलमान खुर्शीद साहब हमारे साथ हैं। सर
बहुत सारे वकील थे, सबका सब सबको रखिए, नहीं तो हमारी टीम टूट जाएगी। इमरान साहब बाहर से बाहर से देख रहे थे कि जो भी हो इनके अल्फाज जो है उनको वहीं रोक लें, अगर वो अच्छे ना हो तो वहीं रुक जाएं। लेकिन बहरहाल सब लोगों की कोशिश, सबकी मोहब्बत, सबकी मोहब्बत, सबकी सबकी जुस्तजू आज कामयाब हुई है।
सर कोर्ट में इसमें कानून के साथ साथ ह्यूमन एंगल भी किया और कहा कि ये इंसानी इसमें भी एस्पेक्ट है।
बेशक उन्होंने ऐसा कहा और उन्होंने ऐसा कहा उन लोगों के लिए भी कहा जो ये कहते हैं कि अगर कानूनी कार्रवाई से लगता है कि उनको वहाँ रहने का हक नहीं है, लेकिन पचासियों साल से वहाँ रह रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो इंसानी हमदर्दी उनके साथ होनी चाहिए, ये भी कहा। लेकिन ये कहा कि आप इस पूरे मामले को गौर से देखकर और इसका कोई इसका कोई रास्ता निकालिए, कुछ हल निकालिए, इसका समाधान निकालिए। हम ये नहीं चाहते हैं कि पहले ये नीचे जाए, फिर ऊपर आए, फिर नीचे जाए, ये कोर्ट में ही घूमता रहे। हम चाहते हैं कि रेलवे का भी काम हो जाए। अगर रेलवे को जगह की ज़रूरत है तो उनकी जगह कैसे उनको मिल सकती है वो आप तय करिए, और जो लोग वहाँ रहते रहे हैं उनको आप यकीनन उनके लिए कोई रिहेबिलिटेशन का कोई ऐसा प्लान लाइए जो हम उससे हम उससे मुतमईन हो जाएं, हम संतुष्ट हो जाएं।
कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर भी सवाल उठाए कि सात दिन कोई बहुत ज्यादा नहीं है समय।
अब जो भी कहा, जो कोर्ट ने कहा, देखिए कोर्ट बहुत सारी चीज़ें कहता है जब बहस हो रही होती है, लेकिन वो ऑर्डर नहीं होता। ऑर्डर सिर्फ यही है कि अभी इस वक्त इस मामले पर हम स्टे लगा रहे हैं, हम और कुछ नहीं कह रहे हैं, हम स्टे लगा रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि अगली दफ़ा आप आएंगे तो कोई प्लान लेकर आएंगे जो सब लोगों को मुतमईन करेगा।
Thank you sir. Sir court का बड़ा फैसला, बड़ा आदेश, बड़ी राहत, क्या
No no just give a statement sir.
हो गया सर का।
नहीं नहीं होगी नहीं, आप कहिए कुछ।
देखिए, कोर्ट इस चीज से पीड़ित थे कि पचास हजार लोगों को सात दिन में हटाया जा रहा है और ये गैर का ये कोर्ट को लगा कि जिस तरह से हाईकोर्ट ने डायरेक्शन दी ये कानून के तहत नहीं है, इसीलिए कोर्ट ने उस पर स्टे लगा दी।
कोर्ट ने ह्यूमन एंगल भी इसमें बताया है और उसको आधार बना है,
जी जरूर, कोर्ट को तो ह्यूमन एंगल दिखा क्योंकि चालीस पचास साल से सत्तर साल से लोग यहाँ रह रहे हैं, सैंतालीस के बाद लोग यहाँ के रह रहे हैं, तो एक सात दिन में उनको हटाना तो एकदम जुल्म वाली बात है। इसीलिए कोर्ट ने रिहेबिलिटेशन स्कीम की बात की कि सरकार को, भारत सरकार को, रेलवे को और स्टेट गवर्नमेंट को देखना पड़ेगा कि कोई रिहेबिलिटेशन स्कीम लाई जाए जिससे कोई इंतजाम किया जाए। अगर रेलवे को जमीन की जरूरत भी है और उनकी है, तब भी कोई इंतजाम तो करना पड़ेगा, because लोगों को घर से बेघर नहीं करना चाहिए।
यानी विध्वंस के साथ निर्माण पर भी रोक लगाई कोर्ट ने कि विकास के नाम पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। नहीं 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 अभी कोर्ट ने ऐसा नहीं कहा, वो बात उठी नहीं, वो भी बात नहीं उठी है।
नहीं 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 अभी नहीं, अभी कुछ नहीं, ऐसा नहीं कहा, वो बात आई नहीं, वो बात उठी नहीं है, लेकिन कहा कि विकास का ध्यान रखिए, विकास का ध्यान रखिए, आगे चलिए।
विकास का ध्यान रखिएगा, पर विकास अलग से देखा जाएगा।
यानी कुल मिलाकर हल्द्वानी में जिस विवादित जमीन को लेकर यहां तक मसला आया, उसको लेकर supreme court के आदेश के बाद अब वहां के लोग, वहां के विधायक और वहां के अधिकारी राहत महसूस कर रहे हैं। supreme court अब इस मामले में सात फरवरी को करेगा सुनवाई। कैमरामैन अश्विनी हेलन के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, aaj tak.